हेलो फ्रेंड्स Mp3 stitching channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बत्तीस साइज 4 Tucks blouse ki cutting करना सीखेंगे। तो आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं।
तो हम इस तरीके से जो है अस्तर को खोल लेंगे और नीचे से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे ताकि हमारा जो नीचे टेढ़ा कपड़ा हो वो सीधा हो जाए। और ब्लाउज़ की लंबाई है हमारी तेरह इंच, तो हम चौदह इंच पे निशान लगा लेंगे, एक इंच का मार्जिन ले लेंगे और स्केल से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और हमारा शोल्डर है पाँच इंच, तो पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे। और आर्मोल है हमारे साढ़े पाँच इंच और ऐसे लाइन को मिला लेंगे हम। तो इस लाइन को भी सीधा मिला लेंगे। तो सीना है हमारा बत्तीस इंच, तो बत्तीस को फोर फोल्ड करेंगे तो वो आएगा आठ इंच और डेढ़ इंच का मार्जिन मिला लेंगे। और इस तरीके से स्केल से लाइनों को दोनों लाइन को मिला देंगे और डेढ़ इंच की दूरी से आर्म होल की गोलाई दे देंगे। तो नेक की चौड़ाई रखेंगे हम दो इंच और लंबाई रखेंगे हम दस इंच नीचे से, और नीचे से चौड़ाई रखेंगे गले की ढाई इंच। और स्केल से आपको ये ऐसा मिला लेना है तिरछा और कटिंग करके निकाल देंगे। हम शेप बाद में देंगे गले का। तो अब आपको क्या करना है कि नीचे से आपको स्केल से लाइन को मिला लेना है सीधा और एक लाइन को इस साइड में मिला लेंगे हम हाफ इंच छोड़ते हुए, क्योंकि ये हमारी हुकाई की पट्टी के लिए रहेगा। और नीचे की साइड से एक इंच का मार्जिन ले लेंगे क्योंकि हमारा इसमें बेल्ट जॉइंट होगा, तो इसीलिए हमको एक इंच नीचे से बढ़ा कर लेना होता है आगे वाले पार्ट में। और पीछे वाले पार्ट में हम जो हमने छोड़ा था उस कपड़े को हमने निकाल दिया है कटिंग करके और गले में हम शेप दे देंगे इस तरीके से। तो मैं इसको गले को गोल ही रख रही हूँ, आप चाहो अपने मनपसंद कोई सा भी शेप दे सकते हो। तो इस तरीके से आपको रख लेना है। मार्जिन को छोड़ते हुए हमने जो मार्जिन लिया है उसको छोड़ते हुए आपको इस तरीके से सेम निशान बना लेना है इस तरीके से। अब हम साइड में मार्जिन लेंगे। पहले हम गले की चौड़ाई लेंगे दो इंच और नीचे से हम लंबाई लेंगे इसकी छः इंच और नीचे से चौड़ाई लेंगे हम ढाई इंच और लाइन को सीधा मिला लेंगे और गले में शेप दे देंगे।
और जो हमने पीछे वाले पार्ट में आर्म होल की लंबाई रखी थी साढ़े पाँच इंच, तो इसमें भी साढ़े पाँच इंच लंबाई रखनी है और इस तरीके से मिला लेंगे। और बाहर की साइड को हमको एक इंच का मार्जिन लेना है और ऊपर से हाफ इंच जितना लेना है और लाइन को सीधा मिला लेंगे। और बेल्ट की लंबाई रखेंगे हम तीन इंच पे, तो तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे और हाफ इंच जितना इस तरीके से ऊपर हम मिला लेंगे। इस तरीके से हमको शेप दे देना है और कटिंग करके निकाल देंगे। और हाफ इंच जितना आर्मोल की साइड में मैंने ले लिया है, आप देख सकते हो। तो बेल्ट को भी हम इस तरीके से कटिंग करके निकाल देंगे और बाहर की साइड में थोड़ा सा छांट देंगे ताकि हमारी जो हम प्लीट्स बनाएंगे तो इसीलिए वो कवर हो जाएगा। और ब्रश पॉइंट है इसमें साढ़े नौ इंच, नौ इंच है, हमने साढ़े नौ इंच पे ले लिया है और निशान लगा दिया हो। और डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी से हमको जो है प्लीट्स का निशान लगाना है। डेढ़ डेढ़ इंच की गैप रखना है आपको, ज़्यादा नहीं रखना है। और ये वाली प्लीट्स हमारी रहेगी दो इंच की लंबाई से। तो आपको इसी तरीके से जो है फोर Tucks blouse ki cutting करना है। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट है। अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से हमको अस्तर को फोल्ड कर लेना है। इस तरीके से हमने चार फोल्ड कर लिया है। अब हमारी आस्तीन की लंबाई है साढ़े तीन इंच, तो हम साढ़े चार इंच पे ले लेंगे। एक इंच हमारा मार्जिन का रहेगा और स्केल से लाइन को मिला देंगे और ढाई इंच पे हम नीचे डाउन करेंगे और लाइन को सीधा मिला देंगे। अब आर्म होल की लंबाई ली थी हमने ब्लाउज में साढ़े पाँच इंच, तो हाफ इंच इसमें मार्जिन का मिला के हम छः इंच पे ले लेंगे। और आस्तीन की मोरी की गोलाई है छः इंच पे, तो इस तरीके से हमको मिला लेना है। और डेढ़ इंच का हम नीचे से मार्जिन ले लेंगे और ऊपर से भी ले लेंगे और मिला देंगे इस तरीके से। और कटिंग करके निकाल देना। बीच सेंटर में एक कट लगा के आपको हाफ इंच जितनी इसमें झाड़ देना है आपको। अब हम मेन वाले पार्ट पे रख के इस कटिंग कर लेंगे अस्तर की। तो हमने मेन वाले पार्ट को सीधा रखा है, तो आपको बराबर करते हुए आपको एक जैसा रख लेना है और फिर कटिंग कर लेना है आपको।
तो इसी तरीके से आपको जो है सारे पार्ट को कटिंग कर लेना है। तो वो आगे वाले पार्ट की कटिंग करेंगे हम। आगे वाले मेन वाले पार्ट को आपको एक जैसा मिला लेना है और फिर ऊपर रख के आपको कटिंग करके निकाल देना है। और इस तरीके से रख के हम बेल्ट को भी निकाल लेंगे। आपको हाफ हाफ इंच बढ़ा कर ही लेना होता है ताकि हम जब जॉइंट करें तो हमारा पार्ट कोई भी बड़ा छोटा नहीं हो। तो मेन वाले पार्ट को आपको हमेशा ही बड़ा रखना होता है। अब हम स्लीव्स की जो है कटिंग कर लेंगे। तो हमने लेस जो है वो निकाल दी है। आपको बाहर की साइड में कपड़ा छोड़ना है मेन वाले पार्ट को। तो फ्रेंड्स आप देखो मैं हमारी जो कटिंग है कंप्लीट है। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।